आज पूरे देश में मदर्स डे बड़े ही स्नेह और प्यार के साथ मनाया जा रहा है। इसी के तहत माओ के इस दिन को यादगार मनाने के लिए रोकड़े ज्वेलर्स ने एक नई पहल की शुरुआत की है, जिसमें मोमेंट्स विद मॉम यह प्रोग्राम आयोजित किया है।
वो कहा जाता है ना कि माँ का कोई दिन नहीं होता, हर दिन माँ से होता है। बात तो हकीकत है, लेकिन जो माँ अपने परिवार और बच्चों के लिए अपनी पूरी ज़िंदगी समर्पित कर देती है, उनके लिए एक ऐसा खास दिन तो होना ही चाहिए जिस दिन हम उन्हें महसूस करवा सकें कि उनके बगैर हमारी ज़िंदगी कितनी बेरंग है और वो हमारे लिए कितनी अहम है। तो उसी के तहत आज पूरे विश्व भर में मदर्स डे मनाया जा रहा है। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ माहिन पठान और आप देख रहे हैं INBCN news की मदर्स डे स्पेशल रिपोर्ट। माँ के लिए क्या लिखूं, मेरे अल्फाज कम पड़ जाते हैं, तकलीफ मुझे होती है और आंसू मेरे माँ के छलक जाते हैं। बारह मई को पूरे विश्व में मदर्स डे मनाया गया। जो माँ खुद से पहले अपने बच्चों और परिवार के बारे में सोचती है, उनको ये महसूस करवाने के लिए ही मदर्स डे मनाया जाता है कि वो हमारी ज़िंदगी में कितनी अहम है, उनके बगैर हम कुछ नहीं है। बस माओ के इस दिन को और भी ज़्यादा खूबसूरत बनाने के लिए nagpur शहर के चर्चित रोकड़े ज्वेलर्स ने मोमेंट्स विथ मॉम ये प्रोग्राम आयोजित किया, जिसमें तीन दिन विभिन्न कंपटीशन किए गए और विजेता महिलाओं को मदर्स डे पर पुरस्कृत किया गया। इस दौरान कई माताओं ने अपने बच्चों के साथ परफॉर्मेंस दी। कुछ मॉम्स ने तो अपनी सुरीली आवाज से वातावरण मधुर कर दिया। लक्ष्मी नगर स्थित रोकड़े ज्वेलर्स में और भी मां और बच्चों के बंधन को दर्शाते हुए कई छोटे मोटे गेम्स भी खेले गए, जिसमें सभी ने बड़े ही हर्षोल्लास के साथ भाग लिया। रोकड़े ज्वेलर्स हर त्योहार, पर्व और खास दिन को यादगार बनाने के लिए हमेशा से ही नई नई पहल करते आ रहा है, जिससे लोगों में और रोकड़े ज्वेलर्स के बीच एक पारिवारिक संबंध बन गया है। मदर्स डे के मौके पर रोकड़े ज्वेलर्स के डायरेक्टर अनामिका रोकड़े, इन्होंने सभी विजेता माताओं को पुरस्कार देकर सम्मानित किया।
हाय, मेरा नाम किरण है। मुझे बहुत अच्छा लग रहा है यहाँ पर आकर। मैं फर्स्ट टाइम I हूँ ऐसे किसी सेलिब्रेशन में, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। ये मेरा बेटा अयान। मैं चाहती हूँ कि हम सब ने ऐसे प्रोग्राम अटेंड करना चाहिए, इससे हमें बहुत मतलब अच्छा लग रहा है ये सब देखकर मुझे।
आ, मैं एडवोकेट हूँ प्रोफेशन से और साथ में सी एस भी हूँ, प्रियंका। मेरी मम्मी ने यहाँ तक पहुँचने के लिए बहुत मेहनत की है। मेरी मम्मी ने रात में भी चाय बना के पिलाई है। ये मेरी दूसरी माँ है, सासू है मेरी। शादी के बाद भी मुझे पढ़ाया। मैं बस इतना बोलूँगी, I love you माँ, thank you so much for everything.
Rokde jewellers के इवेंट मैनेजर शुभांगिनी मैम से हम बातचीत करेंगे कि आज का जो मदर्स डे का ये प्रोग्राम उन्होंने आयोजित किया, उसके बारे में क्या बताना चाहेंगे।
आ, नमस्ते। सबसे पहले मदर्स डे की आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएं। जैसे कि हम सभी जानते हैं कि रोकड़े ज्वेलर्स हर पल ख़ास बनाने के लिए बहुत ही मशहूर हो चुका है और हमारी कोशिश होती है कि हमारे कस्टमर, हमारे फ्रेंड्स और हमारी सभी सखियाँ बहुत ही फील गुड करें हर त्यौहार पर, हर फेस्टिवल पर और हर डे पर। और इस इस कोशिश को हम पूरा करने के लिए उनका हमें पूरा पूरा सहयोग मिलता है। जैसे कि आज मदर्स डे है, देखा जाए तो मदर्स डे सेलिब्रेट करने के लिए कोई स्पेसिफिक टाइम और डे नहीं होना चाहिए, क्योंकि वो विदाउट सैलरीड एक ऐसी पर्सन है कि जो ट्वेंटी फोर आवर्स घर की देखभाल करती है, बच्चों की देखभाल करती है और बच्चों के लिए शायद अपनी खुशियाँ भी कुर्बान कर देती है, अपने एम्बिशंस भी कुर्बान कर देती है। तो उन सभी महिलाओं के लिए कि जो कि घर में रहकर या घर से बाहर रहकर अपने बच्चों के लिए अपना पूरा समय देती है, अपना पूरा जीवन देती है और गुड तो कराना है, फील गुड तो कराना ही है। इसीलिए जैसे दिवाली होती है, दशहरा होता है, त्यौहार के लिए जैसे दिन नहीं होते, वैसे ही मदर्स डे के लिए भी दिन तो नहीं होते, लेकिन मदर्स डे जब आता है तो एक स्पेशल अटेंशन मिलता है, एक स्पेशल फीलिंग मिलती है। और हमारी कोशिश होती है कि इन कुछ पलों को हम कैसे कैद करें, इन कुछ पलों को कैसे हम स्पेशल बनाएं आप सभी के साथ। तो ये छोटी सी पहल जैसे कि आप देख रहे हैं बहुत ही कामयाब हुई है। और हमने एक छोटी सी एक्टिविटी की थी कि आ, कुछ दिनों से वो एक्टिविटी भी शुरू थी कि जो भी अपनी मदर को कुछ गिफ्ट करना चाहते हैं उन्हें भी हम यहाँ फैलिसिटेट करेंगे। तो हमें हमने उन्हें भी बुला के फैलिसिटेट किया है आ, उन मम्मी और बच्चों की जोड़ियों को। और आज भी बहुत ही खूबसूरत गानों पर और खूबसूरत थॉट्स के साथ बच्चे और मम्मी आए हैं। और ये जो समय है, स्पेशल चीज़ मैं ये कहना चाहूँगी कि ऐसे तो बच्चे बाहर पार्टिसिपेट करते हैं, मम्मियाँ भी अपनी फ्रेंड्स के साथ, लेकिन कुछ एक टाइम होता है कि जब वो एक साथ स्पेंड करना चाहते हैं। तो आज हमने रोकड़े ज्वेलर्स में ये एक क्रिएट किया है, ये एक मोमेंट क्रिएट किया है। तो मुझे लगता है कि ये बहुत ही बेस्ट मोमेंट रहा है जो कि हमारे सारे पार्टिसिपेंट्स ने भी अपने अपने इंटरव्यू में आप आप सभी से शेयर किया है। और ये पल हम बार बार रिक्रिएट करना चाहेंगे और आप सभी के साथ, INBCN टीवी के साथ। Thank you so much INBCN, जो कि समय समय पर हमारे आ, सारी मेमोरीज़ को, को, को मेमोरेबल बनाता है, हमारे सारी क्रिएशन को और भी मेमोरेबल बनाने में हमारी मदद करता है। Thank you so much.
N B C news के लिए अजित कुंवर के साथ माहिन पठान की रिपोर्ट।